Welcome to sneha rasoi। तो आज हम बनाने जा रहे हैं आलू मटर के पराठे। तो सर्दियों का मौसम हो और पराठों की बात हो तो मुँह में वैसे ही पानी आ जाता है। तो चलिए हम रेसिपी शुरू करते हैं। यहाँ हमने पाँच से छः आलू ले लिए थे मीडियम साइज़ के और इसे बॉयल होने रख दिया। और गैस पे हमने रख दी है कढ़ाई हीट होने के लिए। और अब इसमें हम डालेंगे two tablespoon vegetable oil. आप जो भी ऑयल यूज़ करते हो वो ले सकते हैं, बस आप मस्टर्ड ऑयल का यूज़ ना करें। तो ऑयल हमारा हीट होने देते हैं। जब ऑयल अच्छी तरीके से हीट हो जाएगा तब हम इसमें अपनी मटर को फ्राई करेंगे। तो हमने एक बड़े बॉल से भर के मटर ले ली थी, उसे वॉश कर लिया था और अब उसे कढ़ाई में डाल दिया और अब इसे अच्छे तरीके से हाई फ्लेम पर हम फ्राई करेंगे। तो आप कोशिश करें कि आप ताज़ी मटर लें, फ्रिज में बहुत ज़्यादा दिन की स्टोर मटर ना लें, वो पकने में ज़्यादा टाइम लगेगी। तो मटर में हमने थोड़ा सा सॉल्ट ऐड कर दिया है जिससे ये थोड़ी सॉफ्ट हो जाए और इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लें। और चार से पाँच मिनट का टाइम लगेगा, मटर हमारी फ्राई हो जाएगी। तो इसे थोड़ा सा बीच में एक मिनट के लिए ढक देंगे तो ये स्टीम की हेल्प से और भी जल्दी पक जाएगी। तो देखिए मटर हमारी यहाँ फ्राई हो गई है। तो बस इसी तरीके से हमें अपनी मटर को फ्राई करना है, बहुत ज़्यादा भी नहीं पकाना है। तो अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देते हैं। तो पराठे के लिए हम आटा लगा लेते हैं। यहाँ हमने दो बड़े कप गेहूँ का आटा लिया था और उसे नॉर्मल रोटी के आटे की तरह ही लगा लिया है। कोई उसमें स्पेशल इंग्रेडिएंट ऐड नहीं करना है, नॉर्मल जैसे रोटी का आटा बनाते हैं वैसे ही लिया। आलू हमारे यहाँ अच्छे तरीके से बॉयल हो चुके हैं। तो अब हम उसे छील लेते हैं। तो आलू को हमने छिलका उतार लिया है। इसमें स्वाद अनुसार नमक ऐड कर लें, पर याद रखें कि आपने मटर फ्राई होने के टाइम पे भी नमक ऐड किया था, तो उसी अकॉर्डिंग आप इसमें नमक ऐड करेंगे। तो यहाँ ले लीजिए आप हाफ टेबल स्पून के करीब अजवाइन और उसे अच्छी तरीके से हाथों में मसल कर इसमें ऐड कर दें। अब मैशर की हेल्प से हम अपने सारे आलूओं को अच्छी तरीके से मैश कर लेते हैं और पराठे की स्टफिंग बनाते हैं। तो आप चाहें हाथ से मैश करें, जैसे भी आपको सूटेबल हो आप वैसे मैश कर सकते हैं। तो आलू में बिल्कुल भी गुठली ना हो, नहीं तो फिर हमारे पराठे फट जाएंगे। तो इसके लिए आलू को अच्छी तरीके से मैश कर लीजिएगा।
तो आलू हमारे यहाँ अच्छी तरीके से मैश हो चुके हैं। अब मटर ऐड करने का टाइम है तो हम मटर को क्रश कर लेते हैं। मेरे पास कुछ इस टाइप का क्रशर है, आप जैसे भी चाहें इसे क्रश करके अपने पराठों में ऐड कर सकते हैं। तो मैं इसमें थोड़े थोड़े मटर डाल के क्रश कर लूँगी। तो मटर हमने क्रशर में ऐड कर दिया है, इसे हम क्रश कर लेंगे। और यहाँ मैंने तीन से चार हरी मिर्च, दो चार लहसुन की कलियाँ और थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा लिया है। तो वो भी हम इस मटर के साथ ही ऐड कर देंगे तो वो भी क्रश हो जाएगी। तो उससे ये होगा कि अच्छे से लहसुन, अदरक और हरी मिर्च का फ्लेवर हमारे पराठे की स्टफिंग में आएगा। तो हम यहाँ क्रश करके ऐड करेंगे। तो देखिए कुछ इस तरीके से क्रश हो गई है हमारी मटर। तो हम इसको आलू में ऐड कर देंगे। तो हमने यहाँ पे अपनी सारी क्रश की हुई मटर ले ली है और थोड़े से हरे धनिए के पत्ते भी ले लिए हैं। हरे धनिए के पत्ते का भी फ्लेवर बहुत अच्छा आता है, तो आप इसे भी ज़रूर से ऐड करें। अब इन सबको अच्छी तरीके से मैश कर लेंगे और उसके बाद हमारे पराठे की स्टफिंग बिल्कुल रेडी हो जाएगी। तो आप एक बार आलू मटर के पराठे भी ज़रूर ट्राई करें। सर्दियों के सीज़न में ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। और यहाँ देखिए हमारी स्टफिंग बन के बिल्कुल रेडी हो गई है। तो ऐसा कुछ ऐसा डो हमारा रेडी हो गया है। तो अब हम पराठे बनाना शुरू करते हैं। तो हमने अब तवा हीट होने के लिए गैस पर रख दिया था। अब हम एक छोटी सी लोई लेंगे और उसे बेलेंगे। आप जैसे भी पराठा स्टफ़ करते हो, कर सकते हैं। मैं इसी तरीके से स्टफ़ करती हूँ। तो थोड़ी सी स्टफिंग लेके बीच में रखेंगे, छोटी सी रोटी बेल के और उसे चारों तरफ से कलेक्ट करके हल्का सा पुश कर देंगे और फिर से हल्का सा परछन लगा के और इसे बेलेंगे। तो हल्के हाथों से इसे बस थोड़ा सा बड़ा साइज़ का कर देना है। आप इसे पतला भी बेल सकते हैं, मतलब आप जैसे भी पराठे पसंद करते हो। कुछ लोग मोटे पराठे पसंद करते हैं, कुछ लोग पतले पराठे। तो मैं तो पतले ही पराठे बनाती हूँ, हमें पतले पराठे पसंद है। तो अब हम इस, हमने इसे तवे पे डाल दिया है और यहाँ मैं दूसरा पराठा बेल लेती हूँ। तो सेम उसी प्रोसेस से हम फिर से एक छोटी सी रोटी बेलेंगे और उसमें हम थोड़ी सी स्टफिंग रखेंगे।
देखिए पराठे हमने पलट दिया है। तब तक हम इसमें स्टफिंग ऐड कर लेते हैं। तो आप बहुत ज़्यादा ज़्यादा स्टफिंग डाल के ऐड करिए अपने पराठे में, बहुत ही टेस्टी लगेंगे। ज़्यादा स्टफिंग वाले पराठे तो और भी ज़्यादा अच्छे लगते हैं। तो हम इस पर ऑयल ग्रीस कर लेंगे ऑयल ब्रश की हेल्प से, और पराठे को पलट के दूसरी साइड भी हम ऑयल लगा देंगे पराठे में। तो इसे अच्छे से दबा के प्रेस करते हुए हम पराठे को सेक लेंगे। तो आप करारा पराठा चाहें तो उसे क्रिस्पी कर लीजिए, अदरवाइज़ जिस भी टेक्सचर का पराठा आप पसंद करते हो आप उतना उसे सेक लीजिए। तो हमारा पराठा लगभग सिक चुका है। देखिए कितना अच्छा टेक्सचर आया पराठे का। तब तक हम क्या करते हैं कि अपने दूसरे पराठे को भी बेल लेते हैं। थोड़ी सी मैंने यहाँ वीडियो की स्पीड तेज़ कर दी है, तो आप ये मत सोचिएगा कि मैं इतनी जल्दी जल्दी कैसे बेल रही हूँ। तो हमारा दूसरा पराठा भी बेल गया है। अब हम इसे हटा लेंगे और अपने दूसरे वाले पराठे को तवे पे डालेंगे। तो ये एक तरफ से हल्का सा सिक जाए तो इसे पलट के इस पर ऑयल ग्रीस कर लेंगे। तो देखिए हल्का सा इसका टेक्सचर चेंज हो गया। अब इस पर आप ऑयल लगा लीजिए। आप चाहें तो घी में भी पराठे बना सकते हैं, जो भी आपको पसंद हो, घी में, बटर में, ऑयल में। तो हमने वन साइड ऑयल ग्रीस कर लिया था और फ्लिप करके अपने पराठे को दूसरे साइड पे ऑयल लगा लिया है। तो ये हल्का हल्का सा सिक जाए तभी दोनों साइड हमें ऑयल लगा देंगे, उससे पराठे और भी ज़्यादा सॉफ्ट होते हैं। बहुत ज़्यादा सिकने के बाद ऑयल लगाने से पराठे में हार्डनेस आ जाती है। तो हल्का सा सिके तभी आप इस पर ऑयल लगा दीजिए और इसे इसे प्रेस करते हुए आप अपने पराठे को सेक लीजिए। वैसे तो गर्मियों में भी इस पराठे को बनाया जा सकता है with the help of frozen matars, but ताज़ी मटर और सीजनल मटर की बात ही कुछ और है। तो हम तो भाई इसे सर्दियों में ही बना के खाते हैं। तो देखिए आप ऐसे प्रेस करें करते हुए सेकिए, ये हल्का सा फूलेगा भी और पराठा हमारा बिल्कुल बनके रेडी हो चुका है। तो आप भी बिल्कुल इसी तरीके से पराठे बनाइए और मटर के पराठों का एक बार स्वाद लेके देखिए, मज़ा ही आ जाता है। तो हमारे दोनों पराठे सिक चुके हैं। देखिए हमारे आलू मटर के पराठे रेडी है। मैं इसे कट करके दिखा दूँ, इसके अंदर की स्टफिंग कितनी अच्छे से फिल हो गई है और चारों तरफ़ पराठे के एकदम अच्छे से पहुँच गई है। देखिए हरे भरे आलू मटर के पराठे। तो ये खाने में बहुत ही यमी लगते हैं। मैं तो इसे टमाटर और गुड़ की मीठी चटनी के साथ खाना पसंद करती हूँ। आप चाहें तो हरे धनिए की चटनी भी बना सकते हैं, जो लोग तीखा खाना पसंद करते हैं, पर मुझे तीखे मीठे के फ्लेवर के साथ ये और भी ज़्यादा अच्छी लगती है। तो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक डाल दूँगी इस गुड़ की चटनी का, गुड़ और टमाटर की। आप जैसे चाहें वैसे पसंद कर सकते हैं, बनाकर खा सकते हैं। तो वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और इसी तरीके से आलू मटर के पराठे बनाकर आप ब्रेकफास्ट में, लंच में जब मन चाहें तब खा सकते हैं और ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Okay, bye bye.